हलो फ्रेंड्स वेलकम टू मेरे डेन आवर्सीज आज हम बात करते हैं यूके से काफी पॉजिटिव न्यूज आ रही है जो यूके के प्राइमिनिस्टर मिस्टर रिशी शुनक वो ग्लोबल इंवेस्टमेंट समिट और गनाइज करेंगे जिसके अंदर टूहंडेड टूप करेंगे यूके कमिट कर रहा है कि अटलिस्ट थर्टी बिलियन पाउंड इन्वेस्टमेंट आएगा इस इन्वेस्टमेंट से फाइदा यह होगा कि यूके की जो एकोनोमी है वो काफी ज्यादा बुस्ट होगी नए बिजनेस आएंगे तो उससे जोब ऑपोर्चुनिटि इन नहीं के चाहिए है तो आप गोड़को कए लिडायि ना आक रपके होगा यह ठोलिके कर सकते हैं अगर आप अन्वेस्टमें मेंतर में इन आप पनलाय कर सकते हैं अगरा है से ने आप कोड़ Cornelope की कर सकते हैं अपना स्कील विजा अंगाती है दुड़कों स्कुनिद को क्योंकि जो UK की प्रिवेस सोम सेक्रेटरी थी स्वेला ब्रेवर्मेन जिनको प्राम मिनिस्टर ने फायर किया था जैन्वरी 23 के अंदर उन्होंने एक स्टेटमें निकाला था उन्होंने एक प्रपोजल रखा था गवर्मेंट के सामने जहां पर वो चाहरे थे कि जो दो साल का PSW है उसको उल्टर करके 6 मन्स का कर दें बट UK गवर्मेंट ने बिल्कुल उसका अपोज किया मिस्टर रिशेश उनिक जो वहां के प्राम मिनिस्टर ने बिल्कुल अपोज किया वो इंटरनेशनल स्टुडेंट के फिवर में हैं वो चाहते हैं कि जितना भी इंटरनेशनल टैलेंट है वो UK के अंदर आया है UK में इन्वेस्ट करें ताकि UK की जो एकोनूमी है वो बुस्टो अगर आप स्टड़ी विजसा के प्लानए उकांदर तो यसीजन बे Tomorrow अगर आपको अपनी स्टडी विजसा से प्लाइटेज चुड्य कोई भी क्वेरी से और आप वमसे डिर्की खनेट कर सकते हैं आप हमसे face to face connect हो सकते हैं या फिर आप हमसे online counseling book कर सकते हैं ऐसी ही continuous updates के लिए friends हमारे चैनल को subscribe कीजिए, video को like कीजिए and bell icon press कीजिए, thank you